नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करते हैं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। आप सभी का मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज है वट सावित्री और मेरा सुबह का जितना भी काम होता है, झाड़ू पोछा लिपाई सब कुछ हो गया है। उसके बाद मैं नहा के आ गई हूँ और मैं अभी तैयार नहीं हुई हूँ। आज vat savitri puja है तो हम लोग प्रसाद घर में बना लेते हैं। तो प्रसाद के लिए ना यहाँ पे मैं ठेकुआ मैं ठेकुआ का आटा गूँथ के उसका ठेकुआ थाप के रखी थी तो हस्बैंड जी तल दिए और यहाँ पे मैं पूरी गुड़ का पानी डाल के मीठा पूड़ी मैंने बना लिया है, मीठी पूड़ी और ठेकुआ और ये है हलवा। तो ज़्यादा मैं नहीं दिखाई, थोड़ा थोड़ा ही दिखाई क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है। उसके बाद ये बन गया है गुलगुला। तो चार आइटम मैंने बनाया है, ठेकुआ, पूड़ी, हलवा सूजी का और ये है गुलगुला। तो और इससे ज़्यादा नहीं बना पाई हूँ। और उसके बाद देखिए मैं बना ली हूँ, यहाँ पे मैं तैयार हो रही हूँ। तैयार मैं साड़ी पहन ली हूँ और यहाँ पे मैं चूड़ी पहन रही हूँ देखिए। तो मैं अभी तैयार हो गई हूँ और हम लोग जाएंगे जहाँ पे बट वृक्ष है वहाँ पे। तो गाड़ी से ही जाएंगे, ज़्यादा वैसे ज़्यादा दूर तो नहीं है लेकिन धूप बहुत ज़्यादा है इसी वजह से। और देखिए हम लोग सब कुछ सजा लिए थे, फूल वगैरह फ्रूट और जितना मैं प्रसाद बनाई थी सब कुछ, और बाल्टी भी लेके आई थी क्योंकि पानी लाना है तो मैं पानी लेके आई हूँ। और बट वृक्ष को सींचना है जड़ को, तो मैंने सींचा है। और उसके बाद मैंने एक बट वृक्ष का जो पत्ता होता है वो मैंने अपने सर पे एक लगा लिया है और यहाँ पे सात पत्ता नीचे रखा है, उसके ऊपर ही मैं प्रसाद मतलब अभी पंडित जी चढ़ा देंगे और ये चढ़ा हुआ प्रसाद पंडित जी लेके जाते हैं। और ये डिब्बी वाला सिंदूर है तो थोड़ा सा मैं इनको दे देती हूँ पंडित जी को, पंडित जी यहाँ पे देंगे। और पंडित जी को चढ़ाने के लिए यहाँ पे चूड़ी, बिंदी, सिंदूर और एक ब्लाउज पीस है तो ये चढ़ाया जाता है, ये पंडित जी ले जाएंगे अपने घर। और पूजा की तैयारी हो रही है। और यहाँ पे देखिए मैं जो भी प्रसाद वगैरह लेके आई हूँ ना तो सारा मैं निकाल रही हूँ। और ये डब्बा में घी है दिया जलाने के लिए, देखिए मैं दिया में घी डाल रही हूँ और अभी मैं दिया जला दूँगी। अभी पानी देखिए लेके आई थी और यहाँ पे पूजा की तैयारी हो रही है, प्रसाद वगैरह मैं निकाल लूँगी, अभी टिफिन में रखा हुआ है।
तो यहाँ पे एक बीनी भी है, देखिए यहाँ पे मतलब बीनी को भी यहाँ पे रखा जाता है। उसके बाद हस्बैंड को झेला जाता है, मतलब हवा किया जाता है घर आने के, पूजा होने के बाद घर जाके। और मैं हस्बैंड जी के लिए एक रुमाल लाई थी। और यहाँ पे ना मैं अर्पण जो होता है चावल के आटे और हल्दी मिला के, तो वो भी मैं पीस के लेके आई थी। तो यहाँ पे सात जगह अर्पण लगा देती हूँ और उसके ऊपर मैं सिंदूर लगा देती हूँ। सिंदूर मैंने लगा दिया है इसी में मैं। और बर्ड्स मतलब सॉरी सावित्री माता का प्रतिमा मैं थोड़ा यहाँ पे छोटा सा बना देती हूँ जैसे आता है। तो मैंने सावित्री माता बना दिया है। और यहाँ पे पंडित जी पूजा शुरू कर दिए हैं, पूजा शुरू हो गया है। और मेरे चुनरी भी मतलब लगाया जाता है, मेरे पास है, पर जल्दी हड़बड़ी में मिला नहीं, मैंने पहले से ढूंढ के नहीं रखी थी तो नहीं मिला, तो इसी वजह से मैं चुनरी नहीं लगाई, पर लगाया जाता है। और मांग टीका भी सोच रही थी लगाएंगे, पर इस साल लेके मेरा तीन साल हुआ है पर नहीं लगाई हूँ एक साल भी। इस साल भी हड़बड़ी पहले निकाल के रखी नहीं थी और देर हो रहा था तो नहीं लगाई। और यहाँ पे मैं मोबाइल में कथा लगा के रख दूँगी, मतलब साउंड कम करके अभी रख दूँगी, जैसे ही पूजा ख़त्म हो जाएगा तो फिर। और दो तीन बार मैं कथा यहीं यहीं पे बैठ के सुन लेती हूँ, क्योंकि जितना देर तक मैं फेरी लगाऊंगी ना, अभी धागा पूजा ख़त्म होने के बाद तो फेरी लगाऊंगी धागा को लेके, तो उसी टाइम कथा चलते रहता है, तीन चार बार चलता है। तभी तो पूजा हो रहा है, अभी पूजा ख़त्म नहीं हुआ, पूजा ख़त्म होने के बाद ही मैं फेरी लगाऊंगी अभी तो। और यहाँ पे ना चारों साइड बहुत कांटा भी है, देख सकते पीछे भी है कुछ कुछ मैंने यहाँ का साफ़ कर लिया है। और यहाँ पे हम लोग आसन बिछा लिए हैं। और यहाँ पे देखिए मैं फेरी लगा रही हूँ, और फेरी लगाते लगाते बहुत दो तीन बार तो मेरे पैर में कांटा भी चुभ गया था, क्योंकि छोटा छोटा कांटा है यहाँ पे, दिख भी नहीं रहा था, घास फूस है। और देखिए मैं जितना बार लगा के एक राउंड हो रहा है तो फिर एक चना चना मैंने यहाँ पे नीचे रखा हुआ है और चना भी गिराते जा रही हूँ, गिन के मैंने रख लिया है चने को। और मेरा एक राउंड जैसे ही हो रहा है वैसे ही मैं चना को यहाँ पे देख सकते हैं चना गिराती जा रही हूँ।
और सिंदूर भी सावित्री माता को लगा रही हूँ और ख़ुद भी लगा रही हूँ। देखिए वैसे तो जितना मतलब राउंड होगा धागा का उतना बार लगाना चाहिए, तो उतना बार तो नहीं लगाई, आठ नौ बार लगाए हैं सिंदूर। और ख़ुद भी सावित्री माता को भी और ख़ुद भी मैं लगा रही हूँ। और यहाँ पे देखिए इस बार का धागा बहुत ज़्यादा ही लंबा था, तो बहुत ज़्यादा चला था। और पिछली बार फर्स्ट बार किए थे ना तो एकदम छोटा सा धागा था, तो चार या पाँच राउंड ही हुआ था। इस बार ज़्यादा था, मोटा वाला था, तो देख सकते हैं। और इतना ज़्यादा धूप और गर्मी था ना, मेरा वहाँ मतलब घर पे जो प्रसाद वगैरह बनाते तैयार होते होते मेरा ना बारह बज गया था। मतलब हम लोग का निकलते निकलते बारह बज गया था। बारह बजे के बाद यहाँ पे पूजा और बस मैं ही कर रही थी और कोई नहीं। मतलब यहाँ उतना लोग नहीं करते हैं, कोई कोई करते हैं तो कहीं कहीं और जाके कर लेते हैं। तो यहाँ पे तो अभी तो मैं मैं ही कर रही हूँ और इसके पहले कोई की थी। तो देखिए मैं जितना बार मतलब राउंड लगा रही हूँ उतना बार मैं एक चना गिराती जा रही हूँ। बहुत दो तीन बार तो कांटा मेरा घुस गया था। यहाँ पे जो भी का, जो कांटा है ना, मतलब बहुत ज़्यादा जल रहा था मेरे पैर, बहुत ज़्यादा गर्मी है। और भारी साड़ी होने मतलब साड़ी भारी है, इसी वजह से मेरा घूंघट भी नहीं रह रहा था। देखिए बार बार घूंघट भी गिर जा रहा था। घूंघट संभाले कि धागा संभाले, तो मैं घूंघट को तो छोड़ ही दी थी और धागा को लेके घूमी। और टूटना नहीं चाहिए, ध्यान से मतलब घूमना चाहिए कि फेरी लगाना चाहिए ध्यान से कि धागा टूट ना जाए, उलझ ना जाए, इसी वजह से। और मेरा हो गया है, मैंने कट कर दिया है कि वीडियो लंबा हो रहा था इसी वजह से। तो देखिए इतना मतलब मैंने फेरी लगा लिया। उसके बाद यहाँ पे मैंने आ, गले लगा लिया है। वट वृक्ष को गले लगाया जाता है फेरी लगाने के बाद। और पूजा तो पहले ख़त्म हो गया, उसके बाद लास्ट में जो मतलब आरती होता है वही आरती हो रहा है। और उसके बाद संकल्प होता है, तो हाथ में जल लेके संकल्प लिया जाता है, तो वही हो रहा है। पंडित जी जो जो मंत्र बता रहे थे वही मैं बोलती जा रही थी साथ साथ में। और एक घंटा तक पूजा चला था। पूजा ख़त्म होने के बाद ये संकल्प हो रहा है। और फूल दे रहे, फूल लेके फूल लेके यहाँ पे होता है पूजा के बाद। तो देखिए उसके बाद यहाँ पे ब्राह्मण का ही, पंडित जी का ही एक कोसा बोला जाता है, उसी में हाथ पकड़ के यहाँ पे पंडित जी मंत्र बोल रहे हैं और साथ साथ में मैं भी बोल रही हूँ।
और देखिए पूजा ख़त्म हो गया। पूजा कथा कथा में मोबाइल में लगा के छोड़ दी थी, तो कथा भी दो तीन बार, तीन चार बार हो गया। और देखिए लास्ट में मैंने अगरबत्ती जलाई क्योंकि मैं भूल गई थी, यहाँ पे घास फूस से ढक गया था, दिख नहीं रहा था, तो याद नहीं रहा, तो लास्ट में मैंने अगरबत्ती जला ली। उसके बाद हम लोग घर आ गए हैं और घर आने के बाद पति पूजन हो रहा है। पति पूजन आ, मतलब पैर धोया जाता है सबसे पहले। पैर धोने के बाद धागा बांधा जाता है। धागा में जो मैं सर पे रखी थी ना वट वृक्ष का पत्ता, उसको लगा के हाथ में बांधा जाता है। तो क्या हुआ ना, रास्ते में पता नहीं कहाँ पे मेरा पत्ता गिर गया, ध्यान नहीं रहा, तो ऐसे ही मैंने रक्षा धागा बांध दिया है मैंने हस्बैंड जी को और प्रसाद खिला दिया। उसके बाद ये।